आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी मतलब ये हो गया कि अगर हमारे पास में कोई सिस्टम है, computer सिस्टम है, मशीनी सिस्टम है, लेकिन हमारी इच्छा ये है कि अगर हम उस सिस्टम को अगर हम उपयोग लेना चाहते हैं, किसकी तरह, रोबोटिक्स की तरह यूज करना चाहते हैं, ऑटोमेटिक मशीन की तरह यूज करना चाहते हैं, ह्यूमन की तरह यूज करना चाहते हैं, इंसानों की तरह उपयोग लेना चाहते हैं, तब हम लोग उपयोग लेते हैं किसका, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का। सबसे पहली जो चीज़ है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी में, अगर पहला जो क्वेश्चन अगर हम लोग डिस्कस करते हैं तो अगर एआई की डेफिनेशन कोई आपसे पूछे तो आप ये कहेंगे कि जो ह्यूमन इंटेलिजेंसी रखता है, इंसानी दिमाग का जो उपयोग लेता है। इसके अंदर कहाँ यूज में आता है ये? ये यूज में आता है आपके रिसर्च के अंदर, साइंटिफिक स्टडी में यूज में आता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसके द्वारा क्या किया जाता है? इसके द्वारा किसी भी नॉलेज को सर्च किया जाता है। अलग-अलग साइंटिस्ट ने अलग-अलग कॉम्बिनेशन इसके दिए हैं, लेकिन मैं आपको इसके अंदर बेसिक सा नाम बोल के उसके साइंटिस्ट का कंप्लीट नाम ना लेकर शॉर्ट नेम लेके, जैसे मार्विन ने कहा कि इंसानों की तरह काम करनी चाहिए, कंप्लीट डेफिनेशन की डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ। जैसे जॉन ने कहा इंटेलिजेंट मशीन होनी चाहिए जो स्टूपिडनेस, जो मूर्खता है वो कम करे। इसी तरह से पैट्रिक ने कहा कि एक कंप्लीट इंटेलिजेंट मशीन होनी चाहिए, मतलब एक ऐसी मशीन जो कंप्लीट हो, इंटेलिजेंट हो। और जॉर्ज ने ये कहा ऑटोमेटिक इंटेलिजेंट मशीन होनी चाहिए। और इसी तरह से चार्नक जो था उसने कहा कि मेंटल फैसिलिटी, जो मतलब इंसानी दिमाग की तरह जो है फैसिलिटी आपको प्रोवाइड करे। एप्लीकेशन, कुछ बेसिक एप्लीकेशन मैं आपको बता रहा हूँ, फिर आगे हम लोग वो डिस्कस करेंगे कि बेस्ट सॉल्यूशन जो आपको देता है, जो बढ़िया से बढ़िया आपको सॉल्यूशन सर्च करने में आपको मदद करे, वो आपका क्या कहलाएगा, आपका एआई कहलाएगा। एएनएन आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क अगर शॉर्टकट पूछा जाए। उसी तरह से किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन अगर आप पता करना चाहते हैं या विजुअल ऑर्गेनाइजेशन के लिए हम लोग इसका उपयोग लेते हैं। सीबीआर की फुल फॉर्म अगर कोई पूछे तो आप कहेंगे केस बेस्ड रीजनिंग, मतलब केस के अकॉर्डिंग या रीजनिंग का अगर आप उपयोग लेके अगर आप क्या देते हैं, सॉल्यूशन देते हैं। मतलब कुल मिला के जो आपकी क्वेरी है उसका आप एक्सपर्ट आंसर देने का काम करते हैं। नेक्स्ट जो चीज़ है वो है फजी लॉजिक, मतलब लॉजिकल कंसेप्ट है जो कि ट्रू या फॉल्स के द्वारा रिजल्ट दे सकता है। तो ये आपके कैसे कंसेप्ट होंगे, आपके लॉजिकल कंसेप्ट होंगे जो आपको कैसे रिजल्ट देंगे, ट्रू या फॉल्स के द्वारा आपको रिजल्ट देंगे। उसके बाद जेनेटिक प्रोग्रामिंग की अगर आप डिस्कशन करते हैं तो ये आपके प्रीवियस एक्सपीरियंस के अनुसार, जो भी आपका प्रीवियस एक्सपीरियंस है उसके अनुसार नया जो आपको आउटपुट देते हैं। आर्टिफिशियल लाइफ जो है, जो भी आपकी रियल लाइफ की जो प्रॉब्लम है उसके अकॉर्डिंग ये वर्क करते हैं। डेटा माइनिंग मतलब किसी भी सूचना को अगर आप ढूंढना चाहते हैं तब आप किसका उपयोग लेते हैं, डेटा माइनिंग का यूज़ करते हैं। जैसे आप लोग देखते होंगे जैसे अमेजन हो गया या कोई भी फ्लिपकार्ट हो गया, तो वहाँ पे हम लोग ये देखते हैं कि मैक्सिमम उस किसी भी डेटा को कैसे सर्च किया जा सकता है। गूगल पे भी हम इसी प्रकार से सर्चिंग का काम करते हैं। तो ये जो वर्क है ये हमारा किसके द्वारा किया जाता है, एआई के द्वारा किया जाता है। नॉर्मली लैंग्वेज जो हम लोग एआई में यूज करते हैं वो हमारी दो लैंग्वेज होती है, एक होती है LISP और एक लैंग्वेज हमारी होती है प्रोलोग, लिस्ट प्रोसेसिंग और Prolog programming. Intelligent user interface की अगर बात की जाए तो मतलब इसमें ग्राफिक्स, साउंड भी शामिल होंगे और एनिमेशन भी शामिल होगा। अब्स्ट्रैक्शन, ये वर्ड आपके कहीं पे भी आ जाए इसका मतलब यही होता है कि हम लोग ज़रूरी फीचर पे ध्यान क्या देते हैं, ध्यान देते हैं। फिर नेक्स्ट चीज़ है परसेप्शन, मतलब परसेप्शन में है आपके कैमरा से इमेज को प्राप्त करना, टच के द्वारा अंदाज़ा लगाना, और प्लानिंग का मतलब किसी टास्क को पूरा करना, रोबोटिक्स करना। एक्सपर्ट सिस्टम का मतलब डायग्नोसिस करना, ताकि आप क्या दे सके, एक्सपर्ट एडवाइस दे सके। थ्योरम होती है हमारी कई, उसको भी अगर हम लोग प्रूव करना चाहते हैं तब भी हम इसके द्वारा प्रूव कर सकते हैं। जय मूरे ने फ्लोटिंग पॉइंट एल्गोरिथम दिया था। computer आर्किटेक्चर में इंस्ट्रक्शन सेट को अगर हम लोग डिस्कस करते हैं तो वो भी हम लोग किस में डिस्कस करते हैं, एआई में। डिफरेंशियल इंटीग्रेशन, समाकलन, अवकलन, ये भी हम लोग किसके द्वारा करते हैं, एआई के द्वारा करते हैं। गेम जो प्लेइंग का काम है वो भी हमारा किसके द्वारा होता है, एआई के द्वारा होता है। एआई की अगर हम लोग बात करें तो एआई दो तरह की होती है, एक वीक होती है, डब्ल्यू ई ए के वीक मतलब कमज़ोर जो है वो एआई होती है, एक स्ट्रॉन्ग एआई होती है। स्ट्रॉन्ग एआई जो होती है वो एक माइंड की तरह काम करती है, ह्यूमन माइंड की तरह काम करती है, इंसानी दिमाग की तरह कार्य करती है। और जो वीक जो एआई होती है, मतलब जो कमज़ोर एआई जो होती है डब्ल्यू ई ए के वाली, इसके अंदर क्या होता है कि जैसे कि आप लोग इंसानों की तरह नहीं काम कर पाते, एक computer सिस्टम की तरह काम करते हैं कि अगर इसने जैसे चेस के अंदर ये स्टेज चली है तो इसके बदले हमें ये आगे जो स्टेप्स है वो उपयोग लेना पड़ेगा। तो ये दो प्रकार की हमारी एआई होगी, एक तो स्ट्रॉन्ग होगी और एक क्या होगी हमारी वीक होगी। अब हम लोग जो बात करते हैं वो नेक्स्ट प्लानिंग की। तो किसी भी टास्क को पूरा करना, जैसे मैन्युफैक्चरिंग करना, प्रोडक्ट को डेवलप करना, ये सारी प्लानिंग जो है वो हम लोग एआई के अंदर करते हैं। एक्सपर्ट सिस्टम वाला मैंने आपको बताया था। तो ये सारे के सारे क्या हो गए, एआई के उपयोग हो गए। ये एआई के टाइप हो गए, वीक और स्ट्रॉन्ग। अब होता है स्टेट स्पेस क्या होता है। स्टेट स्पेस को आप ऐसे समझे कि अगर आपके पास कोई प्रॉब्लम है और उस प्रॉब्लम का अगर आप लोग सॉल्यूशन सोच रहे हैं तो उस सॉल्यूशन को सोचने के लिए आप अलग अलग आइडियाज़ लगाते हैं और उन सभी आइडियाज़ के जो रिजल्ट जो है उसको अगर हम लोग शो करवाते हैं, कैसे ट्री के द्वारा शो करवाते हैं, तो वो आपका क्या कहलाता है, स्टेट स्पेस कहलाता है। ट्री जिसे वर्टेक्स एक्शन के लिए यूज में आता है और आर्क जो है वो कम्युनिकेशन के लिए यूज में आता है। तो ये हमारा एक ग्राफ बन जाएगा, ये हमारा क्या बन जाएगा, एक ट्री बन जाएगा। तो इसके अंदर दो प्रकार की कॉस्ट जो है वो हमारी शामिल होती है, एक आपकी स्टेप कॉस्ट होती है, एक आपकी पाथ कॉस्ट होती है। स्टेप कॉस्ट में आप वन बाय वन स्टेप देखते हैं कि इसके बाद ये स्टेप है, फिर ये स्टेप है, इस तरह से आप देखते हैं। पाथ कॉस्ट में आप ये देखते हैं कि आपका जो वहाँ तक पहुँचने में कितनी आपको कौन कौन से पाथ आपको चेंज करने पड़ेंगे, उसकी कॉस्ट क्या है। कुल मिला के आपको गोल को एक्सेस करना है, जी ओ ए एल गोल, ये आपका मेन टारगेट रहेगा, उद्देश्य है आपका। और इसके अंदर जैसे अगर कोई एग्जाम्पल आपसे पूछे तो आपका एग्जाम्पल होगा वाटर जग प्रॉब्लम। अब नेक्स्ट जो चीज़ है वो है प्रोडक्शन सिस्टम। तो स्टेट स्पेस से हमने क्या देखा कि जो भी आपके पास समस्याएं हैं उन समस्याओं में से आप लोग ये देखते हैं कि उस समस्याओं को कैसे समाधान किया जा सकता है और उस समाधान करने के पश्चात जो ट्री आपका बनता है वो जितना एरिया कवर करता है उसकी पाथ और स्टेप कॉस्ट आप लोग कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट जो चीज़ है वो है प्रोडक्शन सिस्टम। प्रोडक्शन सिस्टम जब हम स्टेट स्पेस का उपयोग लेते हैं तो हम लोग उससे विभिन्न प्रकार के पाथ को शामिल करते हैं और सही नोड को हम लोग क्या करते हैं, सिलेक्ट करते हैं। दो प्रकार की लर्निंग यूज की जाती है, एक होती है मोनोटोनिक लर्निंग, अगर पूछा जाए लर्निंग कितने प्रकार की होती है, एक होती है मोनोटोनिक और एक होती है आपकी नॉन मोनोटोनिक। तो दो आपके प्रकार होते हैं। मोनोटोनिक होते हैं ऐसा नॉलेज नहीं लेता जो पहले से जानता है, हमेशा नई चीज़ों को जोड़ता हुआ चलता है। और नॉन मोनोटोनिक क्या होता है, जो आपके पास पुराना नॉलेज है उससे नए नॉलेज को क्या कर लेता है, वो अपडेट कर लेता है, उसमें क्या कर लेता है, सुधार कर लेता है। प्रोडक्शन सिस्टम के अगर हम लोग पाथ की अगर बात करते हैं तो प्रोडक्शन रूल क्या क्या है, R O U L E rule, working memory उसके लिए कितनी लग रही है, ग्लोबल डेटाबेस आपका क्या है, कंट्रोल स्ट्रेटेजी आपकी क्या है, और रूल आप कौन सा उस पर अप्लाई करेंगे। रूल मतलब R O U L E, rule मतलब उद्देश्य, आर यू एल ई, जिसमें हम लोग ये देखेंगे कि हमारा जो नियम क्या हमने बना रखे हैं जिसको हम लोग अप्लाई करेंगे। जैसे सेट ऑफ प्रोडक्शन रूल की अगर हम लोग बात करते हैं तो हमारे पास डिफरेंट कंडीशंस होती है, उसमें हम लोग जैसे if else का यूज़ करते हैं कि ये वाला सेलेक्ट करना है या ये वाला सेलेक्ट करना है।
फिर हमारे पास से जो भी रिजल्ट आता है, जो भी सॉल्यूशन आता है, उसको हम किसी मेमोरी के अंदर क्या करते हैं, स्टोर करते हैं। तो वर्किंग विद मेमोरी का हम लोग काम करते हैं। फिर हम लोग जो भी हमारा एक डेटा ऐसा रखा जाता है जिसे हम लोग ग्लोबल डेटाबेस कहते हैं, और उस ग्लोबल डेटाबेस को एज ए हम लोग शॉर्ट टर्म मेमोरी की तरह उपयोग लेते हैं। जितनी बार जरूरत पड़ती है उससे हम लोग उसको क्या कर लेते हैं, एक्सेस कर लेते हैं। और कंट्रोल स्ट्रेटेजी में जो हम नियम जो अप्लाई करते हैं वो डेटाबेस को कंपेयर करने के लिए लेते हैं। ज़्यादातर हम इसमें डीएफएस हो गया और बीएफएस हो गया, डेप्थ फर्स्ट सर्च और ब्रेथ फर्स्ट सर्च का उपयोग लेते हैं। और लास्ट हम लोग रूल अप्लाई करते हैं, और ये जो रूल हमने अप्लाई किया है इसमें कंडीशन अगर ट्रू होती है तब ये जो प्रोडक्शन सिस्टम है ये उसके ऊपर कार्य करता है। और इस तरह से सही सही रूल को सेलेक्ट करना, सही नियमों को सेलेक्ट करना और उससे हमारे साइकिल को पूरा करना रिकॉग्नाइजेशन एक्ट साइकिल आपका कहलाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे प्रोडक्शन सिस्टम कैरेक्टरिस्टिक्स पे।